वारिस पंजाद दे के मुख्य आमरितपाल को फरारी के समय पनहार दिलाने वाले आतंकी अफ्तार सिंग खांडा की हालत नाजुक बताय जा रही है अभी वो लेंडन में लाइफ स्पोर्ट सिस्टम पर जिंदेगी और मौत के बीच जंग लड़ रहा है अफ्तार सिंग खांडा पर लंडन स्थीद भारती दुतावास के बाहर से तिरंगा उतारने का भी आरोप है अफ्तार खांडा को ब्लड कैंसर है जिसकी वज़े से उसके पूरे शरीर में जहर पैल गया है हालत ज्यादा बिगरने की वज़े से उसे लाइफ स्पोर्ट सिस्टम पर रखा गया है वारिस पंजाब दे के मुख्य अमरितपाल को फरारी के समय पनहार दिलाने वाले आतंकी अफ्तार सिंग खांडा की हालत नाजुक बताय जा रही है अभी वो लंडन में लाइफ स्पोर्ट सिस्टम पर जिंदेगी और मौत के बीच जंग लड़ रहा है अफ्तार सिंग खांडा पर लंडन स्थीद भार्ति दुतावास के बाहर से तिरंगा उतारने का भी आरोप है अफ्तार खांडा को ब्लड कैंसर है जिसकी वज़े से उसके पूरे शरीर में जहर पैल गया है हालत ज्यादा बिगडने की वज़े से उसे लाइफ स्पोर्ट सिस्टम पर रखा गया है वारिस पंजाब दे के मुख्य आमरितपाल को फरारी के समय पनहार दिलाने वाले आतंकी अफ्तार सिंग खांडा की हालत नाजुक बताय जा रही है अभी वो लंडन में लाइफ स्पोर्ट सिस्टम पर जिंदेगी और मौत के बीच जंग लड़ रहा है अफ्तार सिंग खांडा पर लंडन स्थीद भार्ति दुतावास के बाहर से तिरंगा उतारने का भी आरोप है अफ्तार खांडा को बलड कैंसर है जिसकी वज़े से उसके पूरे शरीर में जहर पैल गया है हालत ज्यादा बिगड़ने की वज़े से उसे लाइफ स्पोर्ट सिस्टम पर रखा गया है